हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत करता हूं आप सभी का अपना YouTube channel Bihar board tenth में। आज मैं क्लास टेन का मैथ का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर बताने वाला हूं, जो आपके एग्जाम में 29 मई को हूबहू ये क्वेश्चन पेपर पूछा जाएगा मासिक परीक्षा में। प्यारा बच्चे, आप सारे बच्चे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का घंटे ऑल पर प्रेस कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। प्यारा बच्चे, मैं जितना भी क्वेश्चन बता रहा हूँ ये आपका मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, जो आपके एग्जाम में हूबहू ऐसा ही क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। तो देख लीजिए आप लोग का ये मैथ का सब्जेक्ट है और ये किसका है, क्लास टेन का है। विषय कोड आपका क्या हुआ 110 और ये आपका जो है ना 50 नंबर का ही पूछा जाएगा। और प्यारे बच्चे आपका टाइम दिया जाएगा डेढ़ घंटा, तो याद रखिएगा आप लोग। चलिए आपका जो है ना डायरेक्टली हम लोग क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चलिए आपका पहला मैं ऑब्जेक्टिव पहले बता देता हूँ, फिर Subjective बताऊँगा। चलिए देखिए आपका पहला नंबर क्वेश्चन क्या है, बिंदु है दो कोमा माइनस दो और दो माइनस दो कोमा दो को मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु के निर्देशांक क्या होगा। प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, इसका जो राइट आंसर होगा ना आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, जीरो जीरो हो जाएगा। चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यानी दूसरा नंबर जो क्वेश्चन है प्यारे बच्चे, किसी त्रिभुज का केंद्रक तीन केंद्रक तीन कोमा जीरो है और उसके दो शीर्ष दो कोमा तीन एवं एक कोमा माइनस चार है तो तीसरा शीर्ष है। प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तो छः कोमा एक हो जाएगा। चलिए प्यारे बच्चे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तीन नंबर जो क्वेश्चन है ना आपका, चलिए यदि किसी त्रिभुज के शीर्षों का निर्देशांक जीरो कोमा जीरो कोमा चार कोमा जीरो एवं जीरो कोमा एक हो तो त्रिभुज होगा। प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, तो दो हो जाएगा। चलिए आपका चार नंबर क्वेश्चन क्या है, बिंदु है बिंदुओं माइनस एक कोमा तीन एवं माइनस पाँच कोमा सात के बीच की दूरी है, तो प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी, तो रूट टू इकाई हो जाएगा। चलिए आपका पाँच नंबर क्वेश्चन क्या है, दो बिंदु है X one comma Y one और X two comma Y two को मिलाने वाले रेखाखंड को एम अनुपात एन में एन में अंत विभाजित कर, करने वाले बिंदु के निर्देशांक होंगे। प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, तो M X two plus N X one बटे M plus N comma M Y two plus N Y one बटे एम प्लस एन हो जाएगा। चलिए आपका छः नंबर क्वेश्चन क्या है प्यारे बच्चे, चलिए हम डायरेक्टली छः नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। यदि किसी शंकु के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल 880 सेंटीमीटर स्क्वायर और त्रिज्या 14 सेंटीमीटर है तो उसकी तिर्यक ऊंचाई होगी। प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, तो 20 सेंटीमीटर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आपका सात नंबर क्वेश्चन क्या है, समान ऊंचाई वाले दो बेलनों के आयतनों का अनुपात नौ अनुपात सोलह है तो उनके वक्र पृष्ठ के का अनुपात होगा। प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, तीन अनुपात चार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग आठ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। एक शंकु की पूर्ण सतह का क्षेत्रफल 18 मीटर स्क्वायर है और उसकी तिर्यक ऊंचाई शंकु के आधार त्रिज्या की दुगुनी है तो शंकु के आधार का क्षेत्रफल है। तो प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, तो 6 मीटर स्क्वायर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आपका नौ नंबर क्वेश्चन क्या है प्यारे बच्चे, नौ नंबर जो क्वेश्चन है आपका, दो गोले के आयतनों का अनुपात आठ अनुपात सत्ताईस है तो उनके संपूर्ण पृष्ठ के क्षेत्रफलों का अनुपात होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चे, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, चार अनुपात नौ हो जाएगा। चलिए आपका दस नंबर क्वेश्चन क्या है, किसी गोले का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल 616 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो गोले का व्यास होगा। प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, तो चौदह सेंटीमीटर, चौदह सेंटीमीटर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्यारे बच्चे अब सारे बच्चे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का घंटे ऑल पर प्रेस कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। आज मैं मासिक परीक्षा का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर बता रहा हूँ जो आपके एग्जाम में हूबहू उनतीस मई को यही क्वेश्चन पेपर पूछा जाएगा। चलिए आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या है, युगपत रैखिक समीकरणों के निकाय A one X plus B two B one Y बराबर C one, A two X plus B two Y बराबर सी टू के अनगिनत हल प्राप्त होते हैं यदि, तो कब होता है प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आपका, तो A one by A two बराबर B one by B two बराबर C one by C two हो जाएगा। चलिए आपका बारह नंबर क्वेश्चन क्या है, त्रिभुज एबीसी में भुजा ए बी एवं ए सी पर क्रमशः डी एवं ई बिंदु है, यदि डी लंब बी सी ए ए क्या है, हाँ ए डी बराबर चार और डी बी बराबर एक्स माइनस चार ए ई बराबर आठ तथा ए बी सी बराबर ई सी बराबर थ्री एक्स माइनस उन्नीस, तो एक्स का मान होगा क्या होगा। तो प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तो ग्यारह बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आपका तेरह नंबर क्वेश्चन क्या है, दो समरूप त्रिभुजों ए बी सी एवं पी क्यू आर के क्षेत्रफल क्रम से इक्यासी सेंटीमीटर स्क्वायर और उनचास सेंटीमीटर स्क्वायर है, त्रिभुज ए बी सी की ऊंचाई चार अनुपात चार पॉइंट पाँच सेंटीमीटर हो तो त्रिभुज पी क्यू आर की ऊंचाई क्या होगी। प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, टू पॉइंट पाँच सेंटीमीटर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, सॉरी आपका थ्री पॉइंट पाँच हो जाएगा, इसका थ्री पॉइंट पाँच सेंटीमीटर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका चौदह नंबर क्वेश्चन क्या है, चौदह नंबर जो क्वेश्चन आपका, एक समचतुर्भुज के विकर्ण छः सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर स्क्वायर है तो इसकी इसकी प्रत्येक भुजा निम्नलिखित में किसके बराबर है। ए तीन सेंटीमीटर, बी छः सेंटीमीटर, सी पाँच सेंटीमीटर, डी सात सेंटीमीटर। प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका, तो क्या हो जाएगा पाँच सेंटीमीटर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आपका पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या है, दो समरूप त्रिभुज एबीसी और पी क्यू आर के परिमाप क्रम से छत्तीस सेंटीमीटर और चौबीस सेंटीमीटर है, यदि पी क्यू बराबर दस सेंटीमीटर तो ए बी बराबर है। प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, पंद्रह सेंटीमीटर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए एक संभव त्रिभुज का क्षेत्रफल चार रूट तीन सेंटीमीटर स्क्वायर है तो इसकी परिमिति क्या होगी। प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, तो बारह सेंटीमीटर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए आपका सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या है, बारह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त की कुल परिमिति होगी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, पाई प्लस टू गुने गुने बारह सेंटीमीटर सही आंसर हो जाएगा इसका। चलिए हम लोग अट्ठारह नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या एक वृत्ताकार वलय की बाहरी एवं भीतरी त्रिज्या क्रम से आर एवं आर है तो वलय का क्षेत्रफल होगा। प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका, तो pi into R square minus R square हो जाएगा। चलिए आपका उन्नीस नंबर क्वेश्चन क्या है, उन्नीस नंबर, किसी वृत्त के केंद्र से आठ सेंटीमीटर लंबी जीवा की न्यूनतम दूरी तीन सेंटीमीटर है तो वृत्त का व्यास होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? तो ऑप्शन नंबर सी जो है ना आपका दस सेंटीमीटर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए, दो वृत्त के क्षेत्रफलों का अनुपात नौ अनुपात चार है तो इनकी परिमितियों का अनुपात होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा तो तीन अनुपात दो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए, इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, दो संख्याओं का मौसो सत्ताईस एवं लौसो एक सौ बासठ है, यदि उनमें से एक संख्या चौवन है तो दूसरी संख्या क्या होगी? तो प्यारे बच्चे, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या संख्या है? बारह, पंद्रह एवं इक्कीस का मौसो है। प्यारे बच्चे, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, तीन हो जाएगा। चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? किसी धनात्मक पूर्णांक क्यू के लिए प्रत्येक धनात्मक विषम पूर्णांक का रूप होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चे? तो सी जो है ना बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, सिक्स क्यू प्लस वन हो जाएगा। चलिए चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाँ थोड़ा सा एक क्वेश्चन छूट गया क्या? हाँ चलिए चलिए आपका चौबीस नंबर क्वेश्चन क्या प्यारे बच्चे, देखते हैं हम लोग। प्रत्येक परिमेय संख्या होती है तो क्या होती है प्यारे बच्चे? इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी तो एक वास्तविक संख्याएँ होती है। चलिए बाईस बटे सात है तो प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का right answer option number A तो परिमेय संख्या हो जाएगा। चलिए जब मान दिया हो रहेगा तो परिमेय, अगर मान दिया हो रहेगा तो अपरिमेय हो जाएगा। चलिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन क्या है? द्विघात बहुपद के शून्यकों की संख्या कितनी होती है? तो इस क्वेश्चन का right answer option number B दो हो जाएगा। चलिए प्यारे बच्चे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में कौन बहुपद नहीं है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बिल्कुल एक बटा एक्स माइनस वन हो जाएगा। चलिए प्यारे बच्चे आपका अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन क्या है? यदि पी एक्स बराबर Q x into g x और पी एक्स का घात सात एवं जी एक्स का घात तीन हो तो पी एक्स बटे जी एक्स का मान होगा। प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी चार हो जाएगा। चलिए आपका उनतीस नंबर क्वेश्चन क्या है? यदि बहुपद पी एक्स का एक शून्य माइनस दो हो तो निम्नलिखित में पी एक्स का गुणनखंड होगा। इसका right answer option number B हो जाएगा, एक्स प्लस टू हो जाएगा, तब ना होगा एक्स प्लस टू बराबर क्या होगा प्यारे बच्चे जीरो, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा माइनस टू, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इसका, एक्स बराबर माइनस टू ऐसा ही होगा। चलिए तीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका देख लेते हैं हम लोग, तीस नंबर क्वेश्चन आपका। चलिए तीस नंबर क्वेश्चन कहाँ गया? जी हाँ देखिए यदि बहुपद x square minus four x plus one के शून्य अल्फा बीटा हो तो अल्फा बीटा का मान क्या होता है? तो अल्फा बीटा का मान क्या होता है प्यारे बच्चे? तो अल्फा इंटू बीटा का मान तो सी बाई ए होता है। तो जी हाँ प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी बाई ए मतलब ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आपका इकतीस, चलिए अब जो प्यारे बच्चे मैं एक से लेकर तीस तक का मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बता दूँ, अब Subjective क्वेश्चन बता, बता देता हूँ जो आपके एग्जाम में हूबहू क्वेश्चन पेपर पूछा जाएगा। चलिए आपका देखिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या है? सिद्ध करें कि root two root two plus पाँच एक अपरिमेय संख्या है और गुणनखंड विधि दूसरा में है गुणनखंड विधि द्वारा द्विघात बहुपद यानी एक्स माइनस छः माइनस छः इक्वल टू जीरो के मूल ज्ञात करें। तो आप सारे क्वेश्चन देख सकते हैं यहाँ पे। आप लोगों को मैं डायरेक्टली आंसर बता दूँ प्यारे बच्चे, जो आपके लिए बिल्कुल आसान है। देखिए ये कितना आसान क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन तो मैं कितना बार बता चुका हूँ। देखिए ये सब क्वेश्चन बिल्कुल आसान है। चलिए हम लोग डायरेक्टली सिद्ध करते हैं।
चलिए प्यारे बच्चे, आपका देखिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या, देखिए हम लोग सिद्ध करते हैं डायरेक्टली। पहला नंबर जो क्वेश्चन है आपका, देखिए सिद्ध करें कि रूट टू पाँच, रूट टू प्लस पाँच एक अपरिमेय संख्या, तो हम लोग क्या मानेंगे, इसका विपरीत मान लेंगे, यानी रूट टू प्लस पाँच एक परिमेय संख्या है जहाँ की, जहाँ की दिए गए के विपरीत है। चलिए रूट टू प्लस पाँच बराबर क्या होगा आपका, तो ए बाई बी मान सकते हैं या भाई पी बाई क्यू मान सकते हैं, आपको जो मानना है। ए और बी जहाँ सहभाज्य है, पूर्णांक है तथा B does not equal to zero, मतलब बी का मान जो है ना कभी भी जीरो नहीं होगा। चलिए अब देखिए बच्चे आपका क्या है, रूट टू बराबर ए बटे बी हो जाएगा, ए बट ए बटे बी माइनस पाँच हो जाएगा, यानी ये पाँच इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस, ये प्लस था तो ये माइनस चले जाएगा। चलिए अब देखिए रूट टू बराबर क्या हो जाएगा, अब इसका हम एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम लेने के बाद मेरा क्या हो जाएगा पहले बच्चे, तो ए माइनस रूट बी, हाँ root B, root A minus five B हो जाएगा, ठीक है, ए माइनस फाइव बी बटे बी हो जाएगा। अब देखिए, अब देखिए क्योंकि ए और बी दोनों पूर्णांक संख्या A minus A minus five B बटे बी एक परिमेय संख्या है, होगी, रूट टू एक रूट टू एक परिमेय संख्या होगी जो कि सत्य नहीं है, क्योंकि रूट टू एक अपरिमेय संख्या है, अतः हमारी कल्पना, कल्पना गलत है। इससे यह सिद्ध करना है कि, इससे यह सिद्ध होता है कि हमने जो ऊपर माना है ये क्या है आपका, तो ये, ये गलत है, अतः ये विरोधाभास होता है और ये एक आपका क्या हो जाएगा, तो एक अपरिमेय संख्या होगा। चलिए हम लोग जैसे मर्जी वैसे लिख सकते हैं इस क्वेश्चन को। चलिए अब देखिए टू एक्स स्क्वायर आपका दूसरा नंबर जो क्वेश्चन है आपका two x square plus x minus छः इक्वल टू जीरो है, तो हम लोग उसको मान लेंगे। प्यारे बच्चे देखिए इसका क्या है, ये बहुपद है, तो बहुपद तो हम लोग तो आसानी से बना सकते हैं ना। देखिए इसमें करना क्या, हमको इसको इससे गुना कर लेना है, इसका आभास, इसका हम लोग क्या कर लेंगे, गुणनखंड निकाल लेंगे, गुणनखंड निकालने के बाद हम सेट कर देंगे इसको। तो देखिए two x square plus two x square plus x minus छः इक्वल टू जीरो, तो अब देखिए two x square plus four x minus three x minus छः इक्वल टू जीरो। अब देखिए ये दोनों को जोड़ेंगे हम, ये दोनों को हम जोड़ेंगे प्यारे बच्चों, तो मेरा क्या आएगा, प्लस एक्स ही आएगा और गुना करेंगे तो मेरा बारह आएगा, आएगा ना, बिल्कुल आएगा। अब देखिए इसको क्या करना है, हमको यहाँ से कॉमन ले लेना है, यहाँ से हमको क्या लेना है, टू एक्स यानी एक्स कॉमन ले लेना है, तो टू एक्स बाहर निकाल दिया तो एक्स एक्स प्लस टू हो गया, माइनस थ्री को निकाल दिया तो एक्स प्लस टू हो गया, ये इधर हो गया तो x plus two two x minus three हो गया। इसको एक बार इसको इससे लिख लेंगे और ये दोनों में से एक बार इसको लिख लेंगे। उसके बाद एक्स प्लस टू बराबर जीरो, इसका मान जीरो और इसका मान भी जीरो रख देंगे। उसके बाद देखिए एक्स बराबर माइनस दो और थ्री टू एक्स बराबर थ्री हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, ये माइनस इधर माइनस था तो इधर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो एक्स का एक्स बराबर क्या हो जाएगा, थ्री बाई टू हो जाएगा, ये भी हो गया। चलिए अब देखिए दो नंबर, हाँ तीन नंबर देखिए, ये 625 का हमको निकालना बोला था क्या, मौसो। तो प्यारे बच्चे देखिए 625 का हम लोग निकाल लेंगे आभास गुणनखंड, बिल्कुल निकाल लेंगे, तो पाँच का पावर कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल हो जाएगा ऐसा। चलिए आप देखिए चार नंबर क्वेश्चन देखिए, साइन स्क्वायर पैंतालीस प्लस कॉस स्क्वायर पैंतालीस माइनस साइन नब्बे डिग्री प्लस कॉस पैंतालीस डिग्री है। तो अब देखिए हमको क्या करना है, सारा सबका मान रख देना है। साइन पैंतालीस का मान क्या होता है, एक बटे रूट दो का स्क्वायर प्लस प्लस एक बटे रूट दो का स्क्वायर माइनस एक प्लस एक हो जाएगा।
तो माइनस प्लस तो यहाँ कैंसिल हो जाता है डायरेक्टली। अब देखिए हम वैसे भी कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए ये जो आपका मेरा क्या हो जाएगा, आप देखिए दोनों करेंगे तो एक बटे दो एक बटे दो ऐसा आएगा। उसके बाद एक काट कूट के मेरा क्या आ जाएगा प्यारे बच्चे, तो मेरा एक आंसर आ जाएगा, ठीक है, बिल्कुल आएगा। चलिए अब देखिए पाँच नंबर देखिए सिद्ध करें कि एक plus one plus tan square theta बराबर one plus cot square theta, one plus tan square theta बराबर क्या होता है मेरा सेक स्क्वायर थीटा होता है, वन प्लस कॉट स्क्वायर बराबर होता है कोसेक स्क्वायर थीटा। हम डायरेक्टली वैसे मान सकते हैं या फिर इसको हम क्या कर सकते हैं, वन लिख दिए, one plus tan square theta हम लोग क्या लिख क्या लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर थीटा बटे कॉस स्क्वायर थीटा। यहाँ पे स्क्वायर होगा, थोड़ा स्क्वायर छूट गया, ध्यान दीजिएगा। साइन स्क्वायर थीटा बटे कॉस स्क्वायर थीटा और यहाँ पे वन प्लस और कॉट को हम लोग क्या लिख सकते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा बटे साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। अब यहाँ पे हम एलसीएम कर लेंगे, एलसीएम करेंगे तो ऐसा आ जाएगा। जब इसको एलसीएम करने के बाद ऐसा आएगा प्यारे बच्चे, तो अब देखिए ये ऊपर वाला को हम लोग गुना करेंगे नीचे वाला से और ये और ये एक साथ गुना होगा, ठीक है, ऐसा होता है। तो अब देखिए ये ये क्या होगा मेरा कॉस स्क्वायर थीटा कॉस एक बटा cos square theta plus sine square theta, ऐसा ही होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे देख लीजिए, अच्छा यहाँ पे वो काट दिया है। चलिए यहाँ पे कॉस कॉस को काट, इसका मान क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा बटा साइन स्क्वायर का मान एक होता है, एक बटे कॉस स्क्वायर थीटा, पूरा का मान कितना होता है, एक होता है, एक बटे कॉस स्क्वायर थीटा बटे एक, एक बटे साइन स्क्वायर थीटा। अब देखिए ये और ये गुना किया है और ये और ये, तो अब देखिए हम लोग एक बटे cos square theta into sine square theta बटे एक लिख सकते हैं, तो साइन बाई कॉस का होता है टेन स्क्वायर थीटा, ये आपका प्रूव्ड हो गया, जैसे मर्जी वैसे करना है। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या है, दो दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात करें जिसके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ हो। माना कि पहली पहली क्रमागत धनात्मक पूर्णांक x है तथा दूसरी क्रमागत धना, क्रमागत धनात्मक पूर्णांक x प्लस वन है। तो प्रश्न अनुसार देखिए x square plus x plus one का होल स्क्वायर कर देंगे बराबर तीन सौ पैंसठ, x square plus x square plus two x plus one बराबर तीन सौ पैंसठ, तो x two x square plus two x बराबर तीन सौ पैंसठ माइनस वन, उसका इसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे तो two x square plus two x बराबर तीन सौ चौंसठ हो जाएगा, इधर जाएगा एक तो क्या हो जाएगा, ऐसा ही हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से हम कॉमन निकाल लेंगे, कॉमन दो आएगा, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स हो जाएगा, इतना हो जाएगा। उसके बाद काट देंगे प्यारे बच्चे इधर से उधर, तो मैं कितना होगा एक सौ बिरासी। उसके बाद देखिए हम लोग क्या ए बराबर एक, बी बराबर एक, सी बराबर माइनस ए का मान क्या होगा एक, बी का मान क्या होगा एक और सी का मान क्या होगा एक सौ बिरासी हो जाएगा, माइनस एक सौ बिरासी, इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा प्लस के बाद। अब एक्स बराबर क्या हो जाएगा minus b plus minus under root under root b square minus four a c upon two a होता है, ठीक है। उसके बाद हम इसका मान रख देंगे, इसका मान जितना है, बी का मान जो है, ए का मान जो है, सी का मान जो है, हम वो रख देंगे। उसके बाद हम डायरेक्टली यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद देखिए सारा का मान लिखने के बाद हम इसको सॉल्व कर देंगे, उसको और कुछ नहीं करना है, बस सिर्फ वैसे वैसे कर देना है, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है बस। उसके बाद यहाँ डायरेक्टली मेरा आंसर निकल के आ गया, ठीक है, बस इसमें कैलकुलेशन ही है और कुछ नहीं है। चलिए अब देखिए बारह नंबर जो क्वेश्चन आपका cot theta minus cos theta बटे cot theta plus cos theta बराबर कोसेक थीटा माइनस वन बटे कोसेक थीटा प्लस वन। तो ये कितना आसान क्वेश्चन है, cot theta minus cos theta बटे cot theta plus cos theta, ठीक है। हमको पहले कॉट और कॉस को हमको कैसे में बदलना है तो साइन में, साइन और कॉस में। तो कॉट कॉट बराबर क्या था कॉस थीटा बटे साइन थीटा और कॉस तो कॉस में ही चेंज है। अब इसको भी हम कॉट को चेंज कर लेते हैं, कॉस थीटा बटे साइन थीटा प्लस क्या कर देंगे कॉस थीटा। अब देखिए बराबर कॉस थीटा को हम लोग क्या लिख सकते हैं एक बटे साइन थीटा और यहाँ पर भी हम लिख सकते हैं एक बटे साइन थीटा, ठीक है। उसके बाद हम लोग ऐसे लिख दिए, लिखने के बाद हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे कोसेक थीटा माइनस वन बटे कोसेक थीटा प्लस वन, मेरा ये क्या होता है फॉर्मूला के हिसाब से आ गया, ठीक है, बिल्कुल आ गया। चलिए ये प्रूव हो गया मेरा। चलिए अब चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए, आंसर वी बराबर V plus one plus V two plus V plus V three. अब देखिए गोले का आयतन क्या होता है, four by three pi R square बराबर क्या होता है। अब देखिए four by three pi R square plus four by three pi pi R square pi R square two plus plus four by three pi R cube three. अब देखिए सारा को हम सॉल्व करेंगे, आर स्क्वायर का मान रख देंगे, आर क्यूब का मान आर आर वन का स्क्वायर प्लस आर टू का स्क्वायर प्लस आर थ्री का, सॉरी आर वन का क्यूब प्लस आर टू का क्यूब प्लस आर थ्री का क्यूब। उसके बाद जितना सारा आर का मान रख देंगे यहाँ पर, रखने के बाद हम इसको सॉल्व कर लेंगे, बस मेरा इतना आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए प्यारे बच्चे मैं Subjective भी सॉल्व कर दिया। तो प्यारे बच्चे मैं एक से लेकर तीस तक का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व कर दिया और मैं एक से लेकर के पंद्रह तक का मैं जो ना Subjective भी क्वेश्चन सॉल्व कर दिया हूँ। तो प्यारे बच्चे आप सारे बच्चे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का घंटे ऑल पर प्रेस कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। मैं जितना भी क्वेश्चन बताया हूँ ये आपके उनतीस मई में हंड्रेड परसेंट हुबहू क्वेश्चन में पूछा गया। तो बाय बाय, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।